हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं Zuba'r Saifi and I welcome you to my YouTube channel Orator Institute of English. आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए एक short story. Short story का नाम है a clean well lighted place, जो पब्लिश हुई थी 1933 में। लिखी है Ernest Hemingway ने। टाइटल है एक साफ और अच्छे से प्रकाशित जगह। कहानी किस बारे में है? कहानी आपको बताती है कि बुढ़ापे में एक अकेलापन होता है जो बहुत सताता है। बुढ़ापे में आदमी अपने अकेलेपन को, अपनी जिंदगी की डार्कनेस को किस तरह से डील करता है, किस तरह से उससे छुटकारा पाने की कोशिश करता है और उस अकेलेपन, उस नथिंगनेस पर जवान लोगों का क्या रिएक्शन होता है, वो उसे किस तरह से ट्रीट करते हैं, इस कहानी में खूबसूरती से दर्शाया गया है। एक बूढ़ा आदमी जो अपने अकेलेपन को दूर करने के लिए एक बार में जाता है और पूरी रात उस बार में बैठकर शराब पीता है ताकि वो अपने अकेलेपन को दूर कर सके। क्या वो उस अकेलेपन को दूर कर पाएगा और इसका क्या मर्म है कहानी का, यह आपको कहानी सुनने के बाद पता चलेगा। आपको ये कहानी पसंद आएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इसे शेयर कर दीजिएगा। यूपी टीजीटी के और एलटी के बैचेस चल रहे हैं। अगर आपको बैचेस ज्वाइन करने हैं तो आप व्हाट्सएप पर कांटेक्ट कर सकते हैं।
ये कहानी शुरू होती है एक स्पेनिश कैफ़े से, जहां एक ओल्ड मैन पूरी रात शराब पीने में गुजार देता है। उसी स्पेनिश कैफ़े में दो वेटर हैं, जिनमें से एक यंग है और एक ओल्ड है। यंग वेटर उस ओल्ड मैन के पूरी रात कैफ़े में गुजारने की वजह से गुस्से में है। वो चाहता है कि वो ओल्ड मैन वहां से चला जाए ताकि वो कैफ़े बंद करके अपनी वाइफ के पास अपने घर जा सके। यंग वेटर उस ओल्ड मैन को वहां से भगाने के लिए उसकी बेइज्जती करता है, उसे चिढ़ावने अंदाज में कहता है कि ओल्ड मैन बहुत बुरे और इरिटेटिंग होते हैं। उसकी यह बात ओल्ड वेटर को चुभ जाती है, लेकिन ओल्ड वेटर इस पर कुछ नहीं कहता क्योंकि वह बहुत पोलाइट और कंपैशनेट है। यंग वेटर को किसी की परवाह नहीं है, वो बस अपनी वाइफ के पास अपने घर जाना चाहता है। ओल्ड वेटर क्योंकि बहुत पोलाइट और मर्सीफुल है, इसीलिए वह समझ जाता है कि कैफ़े में बैठकर शराब पर शराब पीने वाला ओल्ड मैन बुरा या इरिटेटिंग नहीं है, बल्कि वह अपनी ज़िंदगी में अकेला है। यंग वेटर उस ओल्ड वेटर को बताता है कि इस ओल्ड मैन ने पिछले हफ्ते ही सुसाइड करने की कोशिश की थी। जब ओल्ड वेटर यंग वेटर से उस ओल्ड मैन के सुसाइड करने का रीज़न पूछता है तो यंग वेटर जवाब देता है, कुछ नहीं। यंग वेटर बताता है कि इस ओल्ड मैन के पास ढेर सारा पैसा है और इतना पैसा होने के बावजूद कोई मरना क्यों चाहेगा। यंग वेटर के लिए पैसा ही सब कुछ है और उसका मानना है कि पैसा ही सभी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन है।
एक अमीर आदमी का अकेलेपन को सामना करने के डर से सुसाइड कमिट करना यंग वेटर की समझ के बाहर है। हालांकि अकेलापन ही उस ओल्ड मैन के कैफे में आने और पूरी रात शराब के नशे में रहने का रीजन है। ओल्ड वेटर भी अकेलेपन को बहुत अच्छे से जानता है, क्योंकि वह भी लाइट्स चले जाने पर वेल लाइटेड कैफे यानी अच्छे से उजला जो कैफे होता है उसमें वो अकेला रह जाता है। वह अकेलेपन के डर को भी जानता है क्योंकि वह भी ओल्ड मैन की तरह बिल्कुल अकेला है। एक चीप ऑल नाइट बार पर ड्रिंक पीने के लिए रुककर ओल्ड वेटर सोचता है, अब जब तक सुबह ना हो उसे नींद नहीं आएगी, क्योंकि ओल्ड वेटर गरीब है तो ये एक सस्ते बार में है, लेकिन वो ओल्ड मैन अमीर था तो वो उस बार में था जिसमें ये बूढ़ा वेटर काम करता है। ये कहानी लेटनेस को शो करती है। सुबह के तीन बजे हैं, लेकिन बात सिर्फ समय की लेटनेस की नहीं हो रही, बल्कि ओल्ड वेटर और ओल्ड मैन की लाइफ की भी बात हो रही है कि उनकी लाइफ में कितनी लेटनेस है। इस कहानी में रिलीजियस ट्रेडिशंस पर भी जोर दिया गया है, खासतौर से स्पेनिश कैथोलिक ट्रेडिशंस पर, क्योंकि कैथोलिसिज्म के प्रोमिसेस ना तो इस ओल्ड वेटर और ओल्ड मैन को कोई तसल्ली दे रहे हैं और ना ही सपोर्ट कर रहे हैं, इसीलिए मौत इनका इंतज़ार कर रही है। वह ओल्ड मैन जो कि एक क्लीन वेल लाइटेड कैफे में बैठकर शराब पीता है, पूरी तरह बहरा है, उतना ही बहरा जितना कि वह क्रिश्चियनिटी के प्रोमिसेस और बिलीफ्स के लिए है। वह अब क्रिश्चियनिटी के वादों को नहीं मानता और ना ही उनके लिए उसके दिल में कोई वैल्यू है। वह इस मॉडर्न और दिखावटी दुनिया में बिल्कुल अकेला और परेशान है और इस क्लीन वेल लाइटेड कैफे की रोशनी उसके लिए अंधेरे जैसी है। इस कहानी में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ दुनिया की नथिंगनेस यानी कुछ ना होने का एहसास है, और इसकी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इस नथिंगनेस के अलावा इस बूढ़े आदमी और बूढ़े वेटर का इस नथिंगनेस की तरफ जो रिएक्शन है वो है। इसलिए जब यंग वेटर कहता है कि ओल्ड मैन बहुत ख़राब और इरिटेटिंग होते हैं, तो ओल्ड वेटर इस बात की सच्चाई से इनकार नहीं करता, क्योंकि उसे पता है कि ओल्ड मैन इरिटेटिंग हो सकते हैं। और ओल्ड वेटर उस ओल्ड मैन के बारे में सोचता है कि कि ओल्ड मैन ख़राब नहीं है, वो बूढ़ा आदमी ख़राब या इरिटेटिंग नहीं है, बल्कि वो वेल लाइटेड कैफे में बैठकर अपना अकेलापन दूर करना चाहता है। बात सिर्फ इतनी सी है।
यंग वेटर चाहता है कि वह ओल्ड मैन किसी ऑल नाइट कैफ़े में चला जाए, यानी जो पूरी रात खुलते हों इस तरह के कैफ़े में चला जाए। लेकिन ओल्ड वेटर का मानना है कि ओल्ड मैन इस कैफ़े की क्लीनलीनेस को पसंद करता है। इस वेल लाइटेड कैफ़े में लाइट अकेलेपन और अंधेरे से लड़ने का मैन मेड वेपन है, क्योंकि अंधेरा और अकेलापन मौत की निशानी है। यंग वेटर ओल्ड मैन को और शराब देने से मना कर देता है, क्योंकि वह जल्द से जल्द अपने घर जाना चाहता है। इस पर ओल्ड वेटर अपनी नाराज़गी जताता है, क्योंकि वह खुद भी बहुत अकेला है और जानता है कि अंधेरे में घर वापस जाना कितना मुश्किल होता है। ओल्ड मैन और ओल्ड वेटर बिल्कुल हूबहू एक सी ही ज़िंदगी बिताते हैं और यही फ़र्क है इस बूढ़े वेटर और इस जवान वेटर में, क्योंकि बूढ़ा वेटर जो है इस बूढ़े आदमी के दुख को समझता है। कुछ देर के बाद वो बूढ़ा आदमी, वो ओल्ड मैन खुद ही पूरी डिग्निटी के साथ कैफ़े से चला जाता है। आखिर में ओल्ड वेटर एक चीप बार में बिल्कुल अकेला रह जाता है। वो अपना बार बंद कर देता है जहां नौकरी करता है, एक सस्ते बार में जाता है। वह भी अपने अकेलेपन के साथ एक डर्टी और अनपॉलिश्ड बार में खड़ा रह जाता है। उसके पास वो डिग्निटी भी नहीं है जो कि ओल्ड मैन के पास थी, क्योंकि ये गरीब है और वो बूढ़ा आदमी अमीर था। वह जानता है कि उसे नींद भी नहीं आएगी क्योंकि उसे इंसोम्निया नाम की नींद न आने वाली बीमारी है। लेकिन हकीकत तो यह है कि वह भी डार्कनेस और नथिंगनेस से डरता है। वो इस एहसास से डरता है कि उसकी ज़िंदगी में अंधेरा है, उसकी ज़िंदगी में कुछ नहीं है, उसकी ज़िंदगी में एक शून्यता है।
सो आई होप आपको ये कहानी पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियोस को शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ। चलिए मिलते हैं। आई थिंक थॉमस हार्डी की वीडियोस आएंगी अब चैनल पर, तो थॉमस हार्डी के वीडियोस के साथ मिलते हैं।